Hello everyone, myself Ankit Sharma. इस वीडियो में हम जानेंगे कि किसी टूर्नामेंट में ऑटो ऑप्शन से मैचेज कैसे शेड्यूल करते हैं। तो सबसे पहले हमें हमारा CricHeroes एप्लीकेशन ओपन करना है। उसके बाद जो नीचे की तरफ हमें पांच ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, उसमें जो थर्ड ऑप्शन है माई क्रिकेट टैब, उस पर टैप करना है। उसके बाद माई टूर्नामेंट सेक्शन में आके जिस भी टूर्नामेंट के मैचेज हम शेड्यूल करना चाहते हैं उस टूर्नामेंट को ओपन करना है। टूर्नामेंट ओपन करने के बाद हमें सेकंड ऑप्शन मैचेज पे क्लिक करना है। यहाँ हमारे सामने शेड्यूल मैचेज और स्टार्ट मैच दो ऑप्शंस आ रहे हैं, तो हम शेड्यूल मैचेज पे क्लिक करेंगे। यहाँ हमारे सामने दो ऑप्शंस दिखेंगे, पहला है मैनुअल ऑप्शन और दूसरा है ऑटो ऑप्शन। हम अभी ऑटो ऑप्शन से मैच शेड्यूल करके देखेंगे। जो भी टीम्स हमारे टूर्नामेंट में पार्टिसिपेट कर रही हैं और जो भी लोग हमारे टूर्नामेंट को फॉलो कर रहे हैं उनको हमारे टूर्नामेंट के सभी अपकमिंग मैचेज की अपडेट्स पहले से मिल जाएगी। तो मैच शेड्यूल करने के लिए अभी हम ऑटो ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। स्क्रीन पे शो हो रहे पॉपअप मैसेज के अनुसार हमें पहले से ही टूर्नामेंट में सभी टीम्स एंड राउंड साइड कर देने हैं और सभी टीम्स को ग्रुप वाइज डिवाइड कर देना है। उसके बाद हम ओके बटन को प्रेस करेंगे। यहाँ पर हम जिस भी राउंड के मैचेस शेड्यूल करना चाहते हैं उस राउंड को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम मैचेज की सभी basic details like number of overs, overs per bowler, city, town, ground, ball type, ये सब फिलअप करेंगे। How many times teams will play against each other, इस ऑप्शन में दो टीमें एक दूसरे के खिलाफ कितने मैचेज में कम्पीट करेगी वो नंबर ऑफ मैचेज डाल देंगे। उसके बाद हम उन डेज को सेलेक्ट करेंगे जिन डेज पे हमारे टूर्नामेंट के मैचेज खेले जाएंगे। उसके बाद हमारे टूर्नामेंट का जो फर्स्ट मैच है हम उसकी डेट और उसका टाइम दोनों यहाँ पे डाल देंगे। उसके बाद हम नंबर ऑफ डेली मैचेज, हमारे ग्राउंड में डेली कितने मैचेज खेले जाएंगे वो नंबर डालेंगे। उसके बाद मैच ड्यूरेशन, यानी एक मैच कितनी मिनट्स तक चलेगा वो नंबर ऑफ मिनट्स, और दो मैचेज के बीच में कितना ब्रेक होगा वो नंबर ऑफ मिनट्स दोनों यहाँ पे डाल के नेक्स्ट प्रेस कर देंगे। तो कुछ इस प्रकार से हमें हमारे टूर्नामेंट का शेड्यूल शो करेगा। हम चाहें तो इसमें कुछ चेंज एंड डिलीट ऑप्शन से मैच डिलीट भी कर सकते हैं, और अगर हम इसको ज्यों का त्यों पब्लिश करना चाहें तो डायरेक्टली डन बटन प्रेस कर देंगे। अभी हमारा शेड्यूल जनरेट हो रहा है और ये हमारा शेड्यूल अभी टूर्नामेंट के अपकमिंग मैचेस सेक्शन में ऐसे शो करेगा। सो आई होप इस वीडियो के थ्रू आपको ऑटो ऑप्शन से मैचेस शेड्यूल करना समझ में आ गया होगा। अगर उसके बाद भी आप किसी प्रकार की परेशानी का सामना करते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर पर कभी भी संपर्क कर सकते हैं।